नमस्कार, जय भवानी दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Ambition Classes 2019 में। तो दोस्तों, जैसा कि हम अलग-अलग टॉपिक पर डिस्कस कर रहे हैं, तो आज भी हम टॉपिक लेके आए हैं क्लास टेन से। जी हाँ दोस्तों, क्लास टेन से टॉपिक रहने वाला है। तो दोस्तों आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे, आपकी फैमिली में सब लोग ठीक होंगे। अपना ध्यान रखिए और बोर्ड पर फोकस बनाए रखिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम ऑलरेडी स्टार्टेड हो चुके हैं। ये आप लोगों को पता है कि फिफ्टीन फरवरी से स्टार्ट हो चुके हैं, बट मेन एग्जाम के अभी स्टार्ट होने बाकी हैं। तो अब कुछ ही दिनों में नेक्स्ट वीक से हम लोग बोर्ड एग्जाम के बीच ही बैठे होंगे। ओके, सो दोस्तों बने रहिए, बिल्कुल फोकस रखिए अपने बोर्ड एग्जाम पर और बिल्कुल ध्यान से पढ़ते रहिए, क्योंकि ये बहुत ही क्रूशियल टाइम होता है आप लोगों के लिए, बहुत ही मेहनत का टाइम होता है। I hope कि आप समझेंगे और सब लोग पढ़ाई में फोकस करेंगे। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ के टॉपिक से, और टॉपिक रहने वाला है आज का हमारा पीओपी। पीओपी बोले तो क्या होता है कि plaster of Paris, plaster of Paris होता है इसका नाम, पीओपी Plaster of Paris. तो आज हम इस पर डिस्कस करेंगे कि क्या होता है, इसका नाम क्या होता है, केमिकल नेम। ये तो इसका कॉमर्शियल नेम है, कॉमन नेम है। तो केमिकल नेम क्या होता है, केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, कैसे इसको बनाते हैं, किससे बनाते हैं, प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, यूजेस वगैरह क्या होते हैं। तो दोस्तों आज हम इसी चीज़ पर डिस्कस करने वाले हैं, तो बने रहिएगा हमारे साथ, बिना स्किप किए वीडियो को देखते रहिएगा। I hope कि आपको अच्छा लगेगा और समझ में भी आएगा। तो प्लीज़ दोस्तों बिना टाइम गवाए, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज का हम टॉपिक। तो पहले सबसे पहले बात आती है पीओपी की। तो दोस्तों जैसा कि पता है कि पीओपी Plaster of Paris क्या होता है, अगर इसका केमिकल नेम की बात करते हैं तो केमिकल नेम इसका होता है calcium sulphate hemihydrate. Hemi means half molecule of water of crystallization, okay, and the what chemical formula is C A S O four dot half H two O. तो सबसे पहले हम बात करते हैं केमिकल नेम की, इसके केमिकल नेम की बात करेंगे, फिर बात करेंगे केमिकल फॉर्मूले की, केमिकल फॉर्मूले की बात करेंगे। ओके, तो बात करते हैं केमिकल नेम की। तो केमिकल नेम दोस्तों इसका होता है calcium sulphate hemihydrate, hemihydrate, okay, hemihydrate नाम होता है। वो केमिकल फॉर्मूले की बात आती है C A S O four dot half H two O, ये इसका क्या होता है, केमिकल फॉर्मूला होता है। ओके दोस्तों, क्या calcium sulphate hemihydrate, calcium sulphate hemihydrate, okay, ये इसका केमिकल फॉर्मूला हो जाता है। तो दोस्तों बात करेंगे इसके और एक और बात करेंगे कि ये कहाँ पर बनाया गया था। सबसे पहले ये बनाया गया था पेरिस में। It was prepared in, it was firstly, It was firstly prepared in Paris. तो सबसे पहले इसको पेरिस में बनाया गया था। पेरिस में बनाने के कारण ही इसको क्या बोलते हैं, इसी वजह से that's why for this it was firstly prepared in Paris, that's why this salt is known as the plaster of Paris. Okay, <coughs> sorry, plaster of Paris. Now the next point is how to prepare, how to prepare the plaster of Paris. सबसे पहले अब ये बात करेंगे कि Plaster of Paris कैसे बनाया जाता है। इसको बनाते हैं कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट से। किससे बनाते हैं? कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट से। अगर हम प्रिपरेशन की बात करें, प्रिपरेशन की अगर हम बात करते हैं तो प्रिपरेशन किस कैसे प्रिपेयर किया जाता है, और सिंपली हम ये भी बोल सकते हैं कि POP can be prepared by the gypsum. किससे बनाते हैं हम इसको? It is prepared from gypsum. Gypsum का मतलब होता है जिसका फॉर जिप्सम, अगर बात करते हैं इसके केमिकल फॉर्मूले की, C A S O four dot two H two O. Okay, क्या होता है? टू एच टू ओ होता है, C S O four dot two H two O. This one is the gypsum. तो when we heat gypsum at hundred degree Celsius, okay, then it loses 3/4 water of crystallization and what the gypsum, or sorry, what POP is formed. First of all, CaSO4.2H2O, when we heat this salt and 100 degree Celsius, not more than 100 degree Celsius, क्योंकि जब हम 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हीट करेंगे तो क्या हो जाएगा, सारे वाटर मॉलिक्यूल सब निकल जाएंगे और क्या बच जाएगा, सिर्फ CaSO4, जिसे हम क्या बोलेंगे, डेड बर्न्ट प्लास्टर। ये रीजन बेस्ड क्वेश्चन में भी आता है कि CaSO gypsum को अगर हम क्या करते हैं, हीट करते हैं 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, more than 100 degree Celsius, then all water of crystallization is are eliminated, then only CaSO4 is left which has not set like the, which has not set with water like the POP. जो क्या होता है, जो POP की तरह फिर सेट नहीं होता, इसमें पानी मिलाए फिर सेट नहीं होता, तो इसको क्या भी बोलते हैं, डेड बर्न्ट प्लास्टर भी बोलते हैं। Now come back to the point for the preparation of POP. CaSO4 2H2O को 100 डिग्री सेल्सियस पे अगर हम हीट करेंगे तो CaSO4 dot half H two O हमारा बच जाता है और वन वन बाई टू और we can say that three by two H two O हमारा बच जाता है, यानी कि थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ वाटर निकल जाते हैं। आप कहेंगे तो वन वन बाई टू है, ये तो थ्री बाई टू है, थ्री बाई फोर्थ कैसे बोला, क्योंकि टोटल कितना था, टू था। ओके, टू को अगर फोर भाग में बांटेंगे तो कितना हो जाएगा, one by two, one by two, one by two, one by two. Okay, तो थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ पार्ट तो निकल गया और वन फोर्थ बच गया, तो वन फोर्थ तो इसमें बच जाता है और थ्री फोर्थ निकल जाता है, वाटर, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन ये बाहर निकल जाते हैं और जैसे ये बाहर निकलेंगे यही हमारा क्या बन जाता है, POP, and the name is the calcium sulphate This one half means hemi and H2O means hydrate. Okay, तो दोस्तों ये हमारा क्या बन जाता है, पीओपी बन जाता है। कब? When we heat gypsum at 100 degree Celsius, then 3/4 water of crystallizations are eliminated and POP is obtained. Okay, ऐसे हमारा क्या बन जाता है, ये पीओपी बन के तैयार हो जाता है। सबसे पहले इसको पेरिस में बनाया गया था। Chemical formula C S O four dot half H two O और केमिकल नेम होता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, क्योंकि अब हम डिस्कस करने वाले हैं इसके प्रॉपर्टीज पर। ओके दोस्तों, अब बात करेंगे हम इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में। प्रॉपर्टीज इसकी क्या होती हैं। Now properties, properties. The first property of POP is what? First property, it is a white powder. It is a white powder. ये क्या होता है? White powder होता है। White कैसा कलर होता है इस पाउडर का? White. Second one, sorry B, B property is what? It has a remarkable, remarkable property of hardness. Property of hard mass setting with water, setting with water. क्या होता है कि अभी हमने बोला था जैसे वाटर के साथ पीओपी अगर ऐड करते हैं, वो थोड़ा पीओपी या उसमें अगर थोड़ा पानी डालेंगे और कुछ समय के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं, when we left for some time as usual, then what will happen, it will change into the hard mass. वो किसमें चेंज हो जाएगा? हार्ड मास में चेंज हो जाएगा, और क्योंकि बहुत हार्ड हो जाता है और फॉर फिर वो क्या होता है, बेकार हो जाता है, यूजलेस हो जाता है। इसके ऊपर यहाँ पर एक क्वेश्चन भी आता है कि पीओपी को हमेशा we have to store POP always in a moisture proof container. Why? Moisture proof container में पीओपी को हमेशा स्टोर करके रखा जाता है। क्यों? क्योंकि रीजन ये है कि ये पानी के साथ क्या हो जाता है, हार्ड मास सब्सटेंस बना लेता है, और जब हार्ड सब्सटेंस बन जाएगा फिर वो किसी काम का नहीं रहेगा, यूजलेस हो जाएगा। There are only two properties of what POP. Now we will discuss on the uses. First of all use की क्या बात आएगी? सबसे पहली बात आती है कि इसका यूज कहाँ पर होता है। सबसे बता देता हूँ, सबसे पहले इसका यूज होता है टॉयज बनाने में, ओके, बिल्डिंग्स में सीलिंग्स बनाने में, स्टैच्यूज बनाने में, और, और जी क्या कहते हैं ऑर्नामेंट्स बनाने में, और काफ़ी जगह इसका यूज किया जाता है, और फ्रैक्चर बोन्स को भी जो-, जोड़ने के लिए। It is used in the manufacture of toys, Manufacture of toys बनाने में इसका यूज होता है। ओके, ई टी टॉयज बनाने में होता है, statues comma buildings comma E T C. Okay, ये चीज़ें बनाने में इसका यूज़ होता है। कुछ टॉयज बनाए जाते हैं छोटे-छोटे बच्चों के खेलने के लिए, स्टैच्यूज बनाई जाती हैं, किससे? पीओपी से बनाई जाती हैं। Second one, it is used in hospitals. Hospitals why? इसका हॉस्पिटल में भी यूज होता है, to setting the fracture bones. Fracture bones, bones fracture जो बोन्स टूट जाती है तो प्लास्टर चलाया जाता है, वाइट वाइट कलर का प्लास्टर चलाया जाता है। आप लोगों ने देखा भी होगा, अगर किसी का माना यहाँ से हाथ फ्रैक्चर हो गया तो यहाँ पर प्लास्टर चढ़ा के उस पर क्या पक्का प्लास्टर कर देते हैं, उसको वाइट कलर का प्लास्टर चढ़ा देता है। वही प्लास्टर में क्या यूज होता है? पीओपी यूज होता है। Third one, it is used for making, it is used for making beauty products, beauty products such as face powder, such as face powder, powder, cosmetics, etc. Cosmetics. तो इसका यूज कहाँ भी होता है? ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाने में इसका यूज होता है, जैसे कि फेस पाउडर बनाया जाता है, कॉस्मेटिक्स वगैरह बनाए जाते हैं। डी बात आती है, इसका यूज कहाँ पर भी होगा? It is used, it is used to, to what? ये कहाँ लेबोरेटरी में भी यूज किया जाता है, कहाँ पर भी यूज किया जाता है? लेबोरेटरी में। जो क्या होते हैं सीलिंग्स बनाने में, जो एपरेटस लीकिंग होते हैं, it use use to remove leaking, remove leaking the, remove leaking in the chemist, in the chemistry lab, leaking, sorry, it is used to remove the leaking in apparatus, apparatus in chemistry lab, in chem, chem lab, chemistry lab, L A B lab, chem lab, यानी कि केमिस्ट्री लैब में भी इसका क्या होता है, जो एपरेटस क्या होते हैं, कोई डिस्टिल वो डिलीवरी ट्यूब्स होती है उसमें, तो उसमें जहां पर कॉर्क होता है वहां पर लीक करते हैं, तो वहां पर भी हम इसको लगाते हैं ताकि लीकिंग ना हो। Okay, next one is the होता है E is the, it is used, it is used to design, design the ceiling और surface, surface of the wall, वॉल के सरफेस में और सीलिंग में जो डिज़ाइन बनाए जाते हैं, ऑर्नामेंटल डिज़ाइन बनाए जाते हैं, वो किससे बनाए जाते हैं? पीओपी से ही बनाए जाते हैं। तो दोस्तों फिर से हम रिवाइज करते हैं कि पीओपी का यूज, पहले बात प्रॉपर्टीज कहाँ क्या होती हैं, ये वाइट पाउडर होता है। Second one, it has a remarkable property of hard mass, ये हार्ड मास की रिमार्केबल प्रॉपर्टी होती है। जैसे इसको पानी के साथ मिलाते हैं ये सेट हो जाता है और हार्ड मास बना लेता है। They are the only two properties of POP. Now we will discuss on the what uses. First is the toys, statue और बिल्डिंग्स बनाने में इसका यूज होता है। सेकंड बात आती है कि हॉस्पिटल में जो बोन्स फ्रैक्चर हो जाती है उनको सेटिंग करने के लिए इसका यूज होता है। थर्ड, ब्यूटी प्रोडक्ट्स वगैरह बनाए जाते हैं, फेस पाउडर, कॉस्मेटिक वगैरह बनाने में भी इसका यूज होता है। लेस नेक्स्ट आता है कि केमिस्ट्री लैब के अंदर जो एपरेटस में लीकिंग होती है उसको रिमूव करने के लिए भी इसका यूज होता है। And the last one is what it is use to make the design और to design the ceiling, ceilings को डिजाइन करने के लिए, छतों को डिजाइन करने के लिए या फिर वॉल पर डिजाइन बनाने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। तो दोस्तों I hope कि आपको समझ में ये टॉपिक्स आया होगा और ये एग्जाम के व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे ही तीन चार क्वेश्चन बन जाते हैं। अभी बोला कि हंड्रेड डिग्री से ज़्यादा क्यों नहीं करते हैं, क्यों? हंड्रेड डिग्री से when we heat the gypsum more than hundred degree Celsius then it then all the water of crystallization removed, okay, eliminate, and only the calcium sulphate is formed which is not set, set with water like POP, and this this CaSO4 known as the burnt plaster, dead burnt plaster. तो डेड बर्न्ट प्लास्टर बन जाता है और ये पीओपी की तरह सेट नहीं होता है फिर अगर हम हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से जिप्सम को हीट करते हैं। सेकंड आता है कि इसको मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में ही क्या क्या रखा स्टोर किया जाता है। क्यों? मॉइस्चर प्रूफ में नहीं करेंगे तो मॉइस्चर लेता रहेगा और ये हार्ड मास में चेंज हो जाएगा। ओके, तो ये दो तीन क्वेश्चन से रिलेटेड होते हैं, इसको माइंड में रखिएगा, बिल्कुल अच्छे से रखिएगा। इनमें से ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे और I hope कि इस बार एग्जाम में इनमें से आने वाला है, जिन तो चारों टॉप प्रिपरेशन हमने कराए हैं। ओके, चाहो तो दोस्तों आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ओके दोस्तों, I hope कि आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो अपने दोस्तों अगर समझ में आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और अगर लगता है कि समझ में नहीं आ रहा, जो हमें आप लगता है कि हमें ये इंप्रूवमेंट करना चाहिए, इसमें कुछ हमारा भी इसमें इंप्रूवमेंट नहीं है, आपको लगता है कि हमें इस ऐसे करना चाहिए, इस टाइप से बनाना चाहिए, ऐसे हमें कुछ करना चाहिए, प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव भी दे सकते हैं, अपने आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। ओके दोस्तों, I hope कि आप समझेंगे और आप हमें सपोर्ट करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।